कि अलो एब्रीवाण वेलकुम तू अवर न्यू टॉपिक तो आज का जो टॉपिक है जैसे कि हम फैक्ट्री एक्ट के बारे में पढ़ रहा है फैक्ट्री एक्ट नाइंटीन फॉट्येट के बारे में तो इससे पहले हमने चेप्टर थी पढ़ा ता जिसमें कि क्या था है अब हम चैप्टर 4 की बात करेंगे जो कि किस से रिलेटिट है पूरे इंडरेस्ट्री से रिलेटिट, से रिलेटिट, से रिलेटिट, से रिलेटिट, ठीक है, all safety sections इसके अंदर दे रखे है, section 21 to 41, ठीक है, अब जैसे कि हमने occupational health की बात की तितने टाइम से हम बात करते हैं, occupational health क important है, तो इस तरीके से health के बाद safety, safety किस तरीके से maintain कर सकते हैं, जितने भी हमने health से related बात है, कि वो भी कहीं न कहीं safety से जुडाता, अब यह बात जो आ रही है, यह machinery safety के आ रही है, कि machines में safety हम कैसे रख सकते हैं, क्योंकि main point of view अपना वही रहेगा, कि हम कैसे machines में, machines जितनी भ content नहीं कर सकते हैं, जिक है, तो इसी तरीके से, जैसे health के बारे में हमने बात कीते हैं, वैसे हम safety के बारे में बात करेंगे, तो एक industry की अगर मैं बात करूं, तो आप समझते हैं, कि safety कितनी ज़्यादा जरूरी है, है ना, हमको वहाँ पे occupational health भी देखना है, हमको वहाँ पे machine safety भी देखनी है, हमको वहाँ पे ये भी चीज़ देखनी है, कि occupational health भी देखनी है, ये भी देखना है, accident ना हो जाए, accidents के अंदर जितनी भी category आती है, उन में इसे एक भी category types ना हो पाए, ठीक है, जैसे कि कौन कौन सी near miss हो गया, ठीक है, near miss के बाद major accident हो गया, minor accident हो गया, फिर fatal accident हो गया, fatal accident जैसी नौबत तो आनी ही नहीं चाहिए, और नहीं major accident जैसी, minor accident हो जाता है, या फिर, कोई minor accident या near miss हो जाता है, तो उससे उतना effect नहीं पड़ेगा, हाँ, पर हमारे work performance में effect पड़ेगा, क्योंकि जब हम last में overview करते हैं, observation लेते हैं, कि हमारे workplace पे कितने accidents रहे, ह इस टाइम पे वो शो किया जाता है, तो हमें इस तरीके की चीजों से बचना है, और अपने workplace को इतना safe बनाना है, कि without accidents चलता रहे, ठीक है, तो sections यही शो करते हैं, कि आप किस तरीके से safety कहां कहां maintain और अच्छे से कर सकते हैं, तो health के जैसे बात की थी, तो cleanliness वगेरा, temperature हो सकते हैं, hazards तो, हमने health के बार में बात की, तो वहां sections ने बताया कि आप यह चोटी-चोटी चीज़े करके, इनको safe कर सकते हैं, life safe कर सकते हैं, ठीक है, अब हम sections की बात करेंगे, safety से related, तो section 21 to 41 तक की बात करेंगे, कि यह क्या कहते हैं, ठीक है, तो section 21 की हम बात करें, तो इ उनको ढख दे जिससे कि कोई भी रोटेटिंग पार्ट जो है उससे कोई भी हजार्ड या एक्सिडेंट ना होने पाए ठीक है फिर नेक्स्ट बात आती है नियर मशीनरी इन मोशन वर्क और नियर मशीनरी इन मोशन अगर आप किसी मशीन के आसपास काम कर रहे हैं और वो हां पर observe करेंगे कि अगर यह मोशन में है तो किस किस तरीके के एक्सिडेंट हो सकते हैं ठीक है तो हमें वहीं द्यान देना होगा कि हम उनकी प्रॉपर कवरिंग कर दें है ना उन पर कवर्स लगा दे जिससे कि कि किसी का हाथ या कोई भी बोडी पार्ट गलती से भी उस सब्सक्राइमेंट ऑफ यंग परसंस और डेंजरस मशीन ठीक है सेक्शन 23 कितने कैसे आपको अरेंज करना है परसंस को सेफटी के लिए मशीन के लिए अब उनी परसंस को रखें जिनको उस बारे में नौलेज हो और वो मशीन वो अपरेट कर पाएं ठीक है ऐसी सेक्शन 24 क यह काम कौन कर सकते हैं जिसको पहले से एक्सपीरियंस हो ठीक है तो यही इसमें बता रहा है यह कि फिक्सन 24 कहता है कि कोई भी मशीन का अगर वर्क चल रहा है और इस तरीके से पावर का टॉफ ओन करना है तो यहां आप उनी बंदों को रखें जिनको एक्सपीरियंस हो ठ ठीके 22 hours तक वो खुदी work कर रही है उन machines पर भी ध्यान देना होगा कि उनका जो जितना अब देखिया एक प्लांट है उसमें पूरा एक machine पूरा system generate रहता है कि कहां से material आएगा कहां उसकी packing हो कि कहां manufacture होगा कैसे बनके निकल रहा है तो यह पूरा एक process जो रहता है यह self acting रह करें हम instruments का use करें equipment का use करें किसी भी चीज को हटाने के लिए यह वहां तक ले जाने के लिए ऐसा ना हम अपने हातों का use कर रहे हो ठीक है जाते हैं जैसे कोई machine है कोई chain है रूप है उनके दुरू आप कोई सामन ले जा रहे हैं और वो अन्बैलेंस हो जाता है डिस्बैलेंस हो जाता है या overloaded कर देते हैं उनसे होने वाले hazards पर भी हमें ध्यान देना है ठीक है पूरे sections यही बताते हैं कि आपको machines पर safety रखनी है machine safety आप जैसे की छोटी-छोटी चीज़ें नोट करके आप रख सकते हैं अगर कोई machine खराब हो जाती है तो उसको आपको isolate करना होगा उस place को आपको loto system यूज करना होगा चिक है loto system के बारे में मैं पहले topic में बता चुकी हूँ आप अगर चेक करेंगे चानल पर तो loto system आपको मिल जाएगा तो loto system क्या था यह वही चीज है जब कोई machine खराब हो जाती है तो आपको machine isolation करना पड़ता है उस machine का isolation करना पड़ता है loto system द्वारा चिक है तो loto system क्या होता है वह आपको पता चलेगा आप इसी में यह जो हमारा चानल इस पर वीडियो पढ़ा होगा loto system करके ठीक है तो यह section 21 to 30 तो हमें समझ आया सारा machine से related है ठीक है तो यह देखे आज मैंने आपको section 21 to 30 तक आपको बता दिया है next वीडियो में हम अपने बाकी section continue करेंगे के 31, 32 to 40 तक क्या कहते है sections चीक है sections के बार में इसलिए information देना जरूरी है क्योंकि ताकि आप लोग को भी समझाए कि यह जो हम safety maintain करते हैं यह ऐसी इतना सारे safety जो है वो यूही नहीं active की जाती है इनके लिए पूरे sections बनाए गए है पूरा factory act तयार किया गया है हर काम को करने के लिए तरीका दाई दिया गया है तो यह सारी चीज़े इसलिए aware कराई जारी है आपको ताकि कभी जब भी आपका कोई भी interview हो या exam हो तो यह सारी चीज़े पूछी पूछी जाती है कि sections के according क् तो यह था आज का topic so thank you